2023 के फाइनल एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हैं, फिजिक्स का पेपर की आप तैयारी कर रहे हैं और आप अच्छे अंक चाहते हैं, आपको अच्छे मार्क्स मिले इसके अंदर। तो आप ये 10 मिनट का video देखते हैं तो आपकी संभावना है आप अच्छे अंक ले पाएँ, क्योंकि इस video के अंदर आपके जो भी फिजिक्स के पेपर के important topics हैं वो सारे के सारे यहाँ पर मैं डिस्कस करूंगा। वैसे तो पूरा का पूरा पेपर इंपॉर्टेंट होता है, बट लास्ट टाइम के ऊपर आपको कौन-कौन से क्वेश्चंस, क्योंकि पूरा सिलेबस लास्ट मोमेंट के ऊपर नहीं कर पाते, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस या important topics ऐसे होते हैं जहां पे संभावना बनी रहती है, उसके ऊपर आप थोड़ा सा स्ट्रेस कर देंगे तो अच्छे अंक आपको मिल सकते हैं। तो वो सारी चीजें आज इसी video में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम एक बार क्वेश्चन पेपर की डिजाइनिंग जो आप बहुत अच्छे से जानते हैं उसको देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे साफ तौर से लिखा हुआ है कि जो आपकी पाठ्य पुस्तकें हैं, जो भी आपकी बुक है, उसी में से आएगा। इंपॉर्टेंट है ये चीज ध्यान रखने की आपके जो तीन जो क्वेश्चन होंगे वो बड़े क्वेश्चंस आएंगे, आठ क्वेश्चंस वो शॉर्ट आंसर टाइप के होंगे, तीन मार्क्स का पर क्वेश्चन होगा और, अ, आठ क्वेश्चंस होंगे, अ, टू मार्क्स के, और पहला जो क्वेश्चन होगा वो पंद्रह पार्ट होंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप का वो क्वेश्चन होगा। तो इस तरीके से तो टोटल मिला के यहाँ पे बीस क्वेश्चन बनेंगे। पहले क्वेश्चन के पंद्रह पार्ट होंगे, वो अलग बात है। तो बीस क्वेश्चन टोटल होंगे और सत्तर नंबर का जो आपका एग्जाम है वो होगा। पांच मार्क्स के जो क्वेश्चन हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तीन क्वेश्चन आने हैं और तीन क्वेश्चन में से जो सबसे ज्यादा संभावना एक क्वेश्चन बनता ही है वो यूनिट नंबर सिक्स से बनता है। यहाँ पे पांच नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा। दूसरा जो पांच नंबर के क्वेश्चन की संभावना है वो यूनिट नंबर थ्री से बनता है। उसके बाद यहाँ यूनिट नंबर वन से भी संभावना बन जाती है और यूनिट नंबर फोर से भी पांच नंबर का क्वेश्चन देते हैं लगभग, और, अ, यूनिट नंबर एट या नाइन इनमें से दे सकते हैं। तो कुल मिला के छह यूनिट होगी। तो यहाँ पे संभावना ये बनी रहती है कि जो पांच नंबर का क्वेश्चन है उसमें आमतौर से आपको और के साथ ऑप्शन मिलता है, पार्ट फर्स्ट या सेकंड, तो मे बी उसमें से एक यूनिट में से और दूसरा पार्ट दूसरी यूनिट में से हो सकता है। ये ट्वेल्थ क्लास का फिजिक्स का कंप्लीट सिलेबस आपके सामने है। पूरे सिलेबस में से कुछ भी पूछा जा सकता है, परंतु कुछ important topics होते हैं वो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट यूनिट है Electrostatics और उसका फर्स्ट चैप्टर है electric charges and field. Charge के बारे में आमतौर से क्वांटाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज यहाँ से पहला ही टॉपिक बनता है, जिसके ऊपर एक नंबर का न्यूमेरिकल आमतौर से देखने को मिलता है। उसके बाद like charges repel each other and so on, एक जो इंपॉर्टेंट बनता है वो है फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी, वो थोड़ा सा ध्यान रखें। और उसके बाद जो कूलम्स लॉ है, कूलम्स लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है। कूलम्स लॉ से कोई ना कोई एक क्वेश्चन या न्यूमेरिकल जरूर पूछ लेते हैं, जिसमें रिस-, अ, लिमिटेशंस हो सकती हैं कूलम्स लॉ की, और यहां से आप डेफिनेशन ली जा सकती है, define one coulomb of charge and so on. यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है इस यूनिट का, इलेक्ट्रिक फील्ड की यूनिट जरूर ध्यान रखें कि यूनिट क्या होती है और इलेक्ट्रिक फील्ड है क्या, पॉइंट चार्ज के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा और due to system of charges के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो सकता है।
अब यहां से 3 नंबर में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स क्या होती है, उसकी प्रॉपर्टीज क्या है, तो काफी इंपॉर्टेंट बनता है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स की यूनिट कई बार पूछ ली जाती है कि what are the units of electric flux, dimension formula भी कई बार पूछते हैं यहाँ पे। डाइपोल, इलेक्ट्रिक डाइपोल की बात करें तो 2 नंबर में अगर क्वेश्चन आता है तो इलेक्ट्रिक डाइपोल के बारे में वो आमतौर से पूछता है what is, uh, electric dipole, definition उसकी पूछी जा सकती है एंड उसके बाद उसकी यूनिट पूछी जा सकती है। बट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे 3 नंबर में अगर क्वेश्चन डालते हैं तो एक्सियल और इक्वेटोरियल लाइन के ऊपर। मैं अलग-अलग कलर के निशान लगाता चलूंगा। ग्रीन कलर का मतलब है वो पूछे जाएंगे और जो मैं यहाँ पे ऑरेंज कलर जिसको करूंगा वो उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, थोड़े से एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट जो अब आपको दिखाई दे रहे हैं वो इस तरह के होंगे। और जो रेड में होंगे वो तो देखिए चांसेस पूरे पूरे रहते हैं कि एग्जाम में उस तरह का क्वेश्चन पूछा ही जाए, बट एग्जाम है कुछ भी हो सकता है, वो चेंज होता रहता है, बस एक संभावना है जो इंपॉर्टेंट है अभी तक के जितने एग्जाम्स हुए हैं उसके अकॉर्डिंग। तो electric dipole in uniform electric field काफी इंपॉर्टेंट है। या तो इसके ऊपर टॉर्क पूछ लेगा, टॉर्क नहीं पूछेगा तो एनर्जी पूछेगा, तो potential energy of an electric, क्योंकि इसी को अगर थोड़ा सा आगे हम एक्सटेंड करते हैं तो ये टॉपिक बन जाता है इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर। गॉस लॉ कई बार पूछ लिया जाता है डायरेक्ट इसी के अंदर, तो ये काफी इंपॉर्टेंट होता है। अब बात ये आती है कि यहां से फिर सबसे इंपॉर्टेंट इस यूनिट में अभी तक इस चैप्टर में कौन सा टॉपिक बनता है। तो देखिए इस चैप्टर की यहां तक की बात करें तो जो सबसे इंपॉर्टेंट यहां पे बनता है वो है torque and electric dipole in uniform electric field. इसके ऊपर पूरी संभावना बनी रहती है एक क्वेश्चन बनाने की। 3 नंबर का आमतौर से क्वेश्चन यहां से पूछ लिया जाता है, लगभग पूछ लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे आती हैं इसकी एप्लीकेशंस चार्ज स्फेरिकल सेल के लिए, two parallel uniform charge, Gauss law की एप्लीकेशंस वगैरह है, काफी इंपॉर्टेंट है, कर सकते हैं इनको आप, करके जाएं, कर सकते हैं नहीं बल्कि करके जाएं यहाँ से। Field due to two parallel uniformly charge plane sheet, ये कई बार इसको पूछ लेते हैं, तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। अब बारी आती है इस यूनिट के सेकंड चैप्टर की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन इसी पार्ट में से पूछे जाते हैं, बड़े क्वेश्चन जो भी होंगे वो लगभग इसी पार्ट में से पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे सब शुरुआत होती है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल से और ये इंपॉर्टेंट बनता है, 1 नंबर में भी पूछ सकते हैं, 3 नंबर में पूछ सकते हैं, पोटेंशियल की यूनिट क्या है और किस तरीके से रिलेशन होता है दूसरे इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ या फोर्स के साथ, वो रिलेशन जरूर आप ध्यान रखें इसका। अब 2 नंबर में कई बार देखा गया है क्वेश्चन पूछ लिया जाता है relation between field and potential. उसके बाद बारी आती है यहाँ पे इंपॉर्टेंट टॉपिक कैपेसिटर्स की, इसकी यूनिट्स क्या हैं और पोटेंशियल के साथ इसकी रिलेशन क्या है, वो काफी इंपॉर्टेंट है। और पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के बारे में आर्टिकल पूछा जा सकता है, मे बी 3 नंबर का हो सकता है, और क्या इफेक्ट होगा इसमें अगर कंडक्टिंग प्लेट रख दी जाए, आमतौर से पूछते हैं इस चीज को। डाइलेक्ट्रिक प्लेट के साथ भी आप जरूर करके जाए। कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर्स, ये है इस यूनिट का सबसे इंपॉर्टेंट और इवन 5 नंबर में भी इसकी संभावना बनी रहती है, सीरीज एंड पैरेलल। और सीरीज एंड पैरेलल के साथ साथ यहाँ पे कोई कॉम्बिनेशन आपको दिया जा सकता है, उसको आपको सोल्व करना होता है। तो न्यूमेरिकल पार्ट यहाँ से बनने की संभावना रहती है कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर्स का, जरूर करें इस चीज को। एंड नेक्स्ट है energy stored in a condenser या कैपेसिटर, इसके बारे में भी पूछ लेते हैं, 3 नंबर में ये क्वेश्चन आता है। तो ये इस फर्स्ट यूनिट के कुछ important topics थे। आमतौर से न्यूमेरिकल यहाँ पे 3 topics के ऊपर पूछे जाते हैं। क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज के ऊपर आमतौर से एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। दूसरा इलेक्ट्रिक फील्ड के ऊपर एक न्यूमेरिकल बन सकता है इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ, और तीसरा जो न्यूमेरिकल बनता है वो बनता है कॉम्बिनेशन के ऊपर, कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर्स के ऊपर आमतौर से एक बड़ा क्वेश्चन वो बना लेते हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट हैं इस यूनिट के topics. अब चलते हैं यूनिट नंबर 2 Current Electricity की तरफ। हालांकि छोटी सी यूनिट है बट मार्क्स के अकॉर्डिंग ये काफी बड़ी यूनिट बन जाती है, ये आपके स्कोर को चेंज कर सकती है पूरी तरह से। ये काफी छोटी सी यूनिट है, छोटे-छोटे topics हैं बट इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए इस यूनिट को एक बार पढ़ के पूरी को जाएं, सारी चीजें इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, बट जो ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ topics हैं जिसके ऊपर आमतौर से पूछा जाता है वो यहाँ पे मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। एक तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो है ड्रिफ्ट वेलोसिटी, और ड्रिफ्ट वेलोसिटी में भी आमतौर से पूछा जाता है drift velocity relation with current, mobility and their relation with electric current. Resistance, resistivity या कंडक्टिविटी के ऊपर आमतौर से एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछ लेते हैं कोई भी। न्यूमेरिकल भी इसके ऊपर डाला जाता है कि लेंथ इंक्रीज कर दी जाए तो रेजिस्टेंस के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा, रेजिस्टिविटी चेंज कर देंगे तो क्या पड़ेगा, इस तरह का कंडक्टिविटी के वो पूछा जा सकता है, कई बार पूछते हैं इस तरह के। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन हम श्योर कह सकते हैं जिसके ऊपर संभावना बनी रहती है आमतौर से एग्जाम के अंदर, और वो है colour code for carbon resistance. एक नंबर का क्वेश्चन यहां से पूछ ही लेते हैं कि कोई कॉम्बिनेशन आपको दे दिया जाएगा उससे पूछा जाएगा, तो ये थोड़ा सा करें। डिपेंडेंसी ऑफ टेम्परेचर के ऊपर भी, अ, संभावना बनी रहती है, तो इसको भी पढ़ के पढ़ के तो इसको आपको पूरी यूनिट को ही जाना है, तो वो चीज आप ध्यान रखें थोड़ी सी। अब इंपॉर्टेंट यहाँ पे बनता है कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस का, तो कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंसेस आप जरूर करके जाएं, क्योंकि ये जो वो क्वेश्चन है जो ज्यादा संभावना रहेगी। किरचॉफ्स लॉज के ऊपर आमतौर से क्वेश्चन एक डाल देते हैं तो इंपॉर्टेंट है, बट बड़ा इंपॉर्टेंट वो मैं पहले बता चुका हूं इसके अंदर। व्हीटस्टोन ब्रिज के ऊपर आमतौर से क्वेश्चन पूछा जाएगा इसकी एप्लीकेशंस के अंदर, उसके ऊपर क्वेश्चन एक बनने की संभावना रहती है। तो वो पोटेंशियोमीटर से शुरू हो जाता है और पोटेंशियोमीटर की एप्लीकेशंस मेजर करने का डिफरेंस वगैरह, ये पूरा का पूरा पार्ट इस यूनिट से न्यूमेरिकल जरूर पूछा जाएगा, जिसमें कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस हो सकता है या कोई और क्वेश्चन हो सकता है इसी तरह का, तो वो आप रेडी रहें उस चीज के लिए। नेक्स्ट आती है unit number 3, magnetic effects of current and magnetism. देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन है जिसको श्योरली हम कह सकते हैं कि 5 नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, और 5 नंबर का जो क्वेश्चन की संभावना बनती है वो बनती है मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर की। ये आमतौर से क्वेश्चन पेपर में आता ही आता है, अगर आपकी किस्मत खराब रही तो नहीं आएगा, अदरवाइज ये पेपर में एक क्वेश्चन मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर या इसी क्वेश्चन को दूसरे नाम से वेस्टर्न टाइप ऑफ गैल्वेनोमीटर के भी दे सकते हैं। तो ये चीज पक्का करके जाएं, ये नहीं आता तो इसके बजाय दूसरा क्वेश्चन जो इस यूनिट में से पूछा जा सकता है वो torque experienced by a current loop placed in uniform magnetic field. इन दोनों में से एक क्वेश्चन तो श्योरली आ ही जाता है, तो इनको तो आप पक्का करके जाएं क्योंकि सवाल 5 नंबर का है। बट यहां पे एक टॉपिक और इंपॉर्टेंट है एंड that is cyclotron. ये क्वेश्चन भी संभावना पूरी पूरी है, इनमें से एक क्वेश्चन यहाँ पे, अ, 5 नंबर का आने की। जो 2 या 3 नंबर की संभावना है वो एम्पियर सर्कुलर लॉ की एप्लीकेशंस, अ, में से कोई भी एक क्वेश्चन आमतौर से पूछ लिया जाता है। ज्यादा संभावना यहाँ पे इनमें रहेगी सोलो, अ, टोरोइड एंड सोलेनोइड के बारे में। अब वो यहाँ पे करते क्या है, कई बार वो 1 या 2 नंबर में बना देते हैं कि, अ, गैल्वेनोमीटर को आप किस तरीके से एमीटर में या वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करते हैं, तो वो इसके साथ साथ हो ही जाता है। नेक्स्ट इसी यूनिट का जो सेकंड पार्ट है मैग्नेटिज्म एंड मैटर, इसमें से देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे आमतौर से एलिमेंट्स ऑफ अर्थ मैग्नेटिज्म में से कोई भी एक क्वेश्चन यहाँ से डाल देते हैं, वो 3 नंबर में आएगा, और 1 नंबर का या 2 नंबर का कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो इसकी प्रॉपर्टीज के ऊपर पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है यूनिट नंबर 4 Alternating Currents. यहां से भी 5 नंबर की एक संभावना बनी रहेगी और 5 नंबर की संभावना बनती है इसके जो नेक्स्ट पार्ट है उसके अंदर, एंड that is important. यहाँ पे जो सबसे बन जाते हैं वो एक तो ट्रांसफॉर्मर है, और ट्रांसफॉर्मर में एनर्जी लॉसेस किस तरीके से step up step down transformer, उसकी पूरी पूरी संभावना बनी रहती है। और उसके साथ जो दूसरा जो इंपॉर्टेंट बनता है वो है एसी जनरेटर। अगर ये दोनों में से बाई चांस क्वेश्चन नहीं बनता तो यहाँ पे एलसीआर सीरीज सर्किट के ऊपर क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। तो ये 3 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिसमें से एक 5 नंबर का क्वेश्चन आमतौर से आपको एग्जाम के अंदर देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ तीन-तीन नंबर के क्वेश्चंस में तो फिर पूरी यूनिट हो ही जाती है, क्योंकि जिस यूनिट में से ज्यादा क्वेश्चन आने होते हैं तो वहां पे संभावना थोड़ी सी ज्यादा बनी रहती है। जिसमें क्वेश्चन फैराडे लॉज के बारे में पूछा जा सकता है या लेंज़ लॉ के ऊपर पूछा जाएगा या एडी करंट्स की एक एप्लीकेशन पूछ सकते हैं। उसके बाद पावर इन एसी सर्किट या वाटलेस करंट, ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो ये कुछ एक topics हैं इस यूनिट के, बाकी यूनिट पूरी की पूरी बाकी सारी इंपॉर्टेंट होती ही है। एक क्वेश्चन यहाँ से इस यूनिट में से एसी और डीसी के कंपैरिजन के साथ भी पूछा जा सकता है। उसके बाद, अ, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है यूनिट नंबर 5, इस यूनिट में से जो क्वेश्चन पूछते हैं वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के ऊपर संभावना ज्यादा रहती है। हालांकि इस यूनिट में से बड़ा क्वेश्चन नहीं आएगा 5 नंबर का, 2 नंबर का हो सकता है, मैक्सिमम 3 नंबर का हो सकता है यहाँ से क्वेश्चन कोई भी, तो इनकी संभावना थोड़ी सी ज्यादा बनती है। अब आती है एक और important unit, that is unit number 6। इस यूनिट में से, इस यूनिट में से एक बड़ा क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, और उस क्वेश्चन की संभावना जो बड़ा क्वेश्चन बनता है वो देखिए, जो पहला पार्ट है जिसके अंदर रिफ्रैक्शन का पार्ट है जिसमें हम लेंस डिस्कस करते हैं, तो एब इनिशियो मेथड से, अ, जो लेंस मेकर्स फार्मूला है वो पूछ लेते हैं। तो लेंस मेकर्स फार्मूला मैं 5 नंबर के लिए यहाँ पे बता रहा हूं आपको, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट बन जाता है। उसके बाद फिर आगे चलते हैं इसी यूनिट में, तो, अ, किसी भी एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, आमतौर से माइक्रोस्कोप या टेलीस्कोप के बारे में पूछा जा सकता है, बट इससे ज्यादा संभावना बनी रहती है यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट की। और उसके बाद यहाँ पे 5 नंबर की जो संभावना बनती है वो बनती है डायफ्रैक्शन के बारे में। तो ये 4 पार्ट जिसमें लेंस मेकर्स फार्मूला, एक optical instrument, Young's double slit और यहाँ पे डायफ्रैक्शन, इनमें से भी अगर मैं और ज्यादा इंपॉर्टेंट कहें जिसकी संभावना ज्यादा रहेगी वो एक तो लेंस मेकर्स फार्मूला और दूसरा यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। आमतौर से संभावना रहेगी कि इन दो में से एक क्वेश्चन तो आ ही जाता है एग्जाम के अंदर, तो इनको जरूर आप पूरा करके जाएं। उसके बाद 3 नंबर में, 3 नंबर में देखिए यहाँ पे पूरी यूनिट इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ऐसा कोई टॉपिक नहीं है जिसको हम छोड़ पाए। वैसे लेंथी यूनिट भी है और दूसरा सबसे ज्यादा मार्क्स भी यही रहे। लेटरल शिफ्ट से लेकर के और यहां तक का total internal reflection and its application, optical fibre mirage, totally reflecting prisms and brilliance of diamond, refraction at convex concave surfaces, ये पार्ट आमतौर से ज्यादा रहता है क्योंकि उसके बाद वाले पार्ट के ऊपर से बड़ा क्वेश्चन बनता है। अगर वो नहीं आता है तो यहां से बने। इसमें से आप जरूर करें, इस पार्ट में से जो ग्रीन कलर से यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, इसमें से आमतौर से 3 नंबर का क्वेश्चन आपका जरूर पूछ लेंगे कहीं ना कहीं से, इस पार्ट में से ही, एक पार्ट में से। अगर वहां से 3 नंबर का क्वेश्चन नहीं बनता तो देखिए यहां से कई बार पूछ लिया जाता है कि ब्लू कलर क्यों दिखाई देता है स्काई का, 2 नंबर में क्वेश्चन पूछ लिया जाए, 3 में भी पूछ सकते हैं इस तरह कोई भी एक क्वेश्चन। नेचुरल फिनोमिना जैसे रेनबो क्यों दिखाई देता है, तो इसके ऊपर एक क्वेश्चन आमतौर से पूछ लेते हैं। तो संभावना जो ग्रीन कलर दिखा है इसमें से क्वेश्चन की बन ही जाएगी। तो ये थी यूनिट नंबर, वैसे पूरी यूनिट काफी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपको बता दिए।
उसके बाद आता है यूनिट नंबर, अ, जो हमारे 7 है, that is dual nature of matter and radiation. तो देखिए इस यूनिट में डी ब्रोगली वेवलेंथ के ऊपर एक क्वेश्चन आमतौर से पूछ ही लिया जाता है, और दूसरा जो क्वेश्चन बनेगा वो आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन के ऊपर जरूर पूछ लेते हैं। तो इन दो topics में से एक क्वेश्चन आपका श्योरली यहाँ पे बन जाएगा, तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। बाकी, अ, जैसे यहाँ पे वर्क फंक्शन हो गया एंड सो वो छोटी-छोटी डेफिनेशंस है, वो कहीं से भी पूछी जा सकती है। एक दो बार देखने में ये आया कि डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट को भी उन्होंने दिया है 3 नंबर के अंदर। वो कई बार पूछ लेते हैं कि, अ, टेम्परेचर दे दिया किसी भी चीज का तो उसके अकॉर्डिंग, अ, डी ब्रोगली वेवलेंथ क्या हो सकती है, क्योंकि वहां पे डी ब्रोगली वेवलेंथ में एनर्जी के साथ रिलेशन करके भी हम वेवलेंथ कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, आप जरूर करके जाएं। उसके बाद atom and nuclei unit number 8 शुरू होती है और 8th unit के अंदर, अ, जो इंपॉर्टेंट बनता है वो बनता है रदरफोर्ड अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट। वो मॉडल क्या था, क्यों फेल हुआ, उसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो बोहर्स पोस्टुलेट अगर सिंपली पूछे तो 3 नंबर में पूछ लिए जाएंगे, अदरवाइज पूरा क्वेश्चन अगर वो देंगे, बड़ा क्वेश्चन यहाँ से, तो बोहर, अ, का जो मॉडल, एटॉमिक मॉडल था, उसके बारे में कंप्लीट वो पूछ सकते हैं। और जो नेक्स्ट पार्ट है इस यूनिट का वो काफी इंपॉर्टेंट है, और उसमें भी जो इंपॉर्टेंट है वो है mass defect and binding energy का। मास डिफेक्ट या बाइंडिंग एनर्जी के ऊपर एक क्वेश्चन जरूर देते हैं एग्जाम के अंदर, वो किसी भी टाइप से हो सकता है, कैलकुलेशन हो सकती है या उसकी कोई डेफिनेशन हो सकती है। तो binding energy and mass defect आप जरूर करके जाएं यहाँ। और न्यूक्लियर फिशन या फ्यूजन के बीच में डिफरेंस, कोई भी एक कंसेप्चुअल टाइप का क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। अब मूव करते हैं यूनिट नंबर 9 इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की तरफ। स्पेशल पीएन जंक्शन डायोड जैसे जीनर डायोड हो गया, Zener diode as voltage regulator 3 number में क्वेश्चन डालते हैं। एलईडी के बारे में क्या बेनिफिट्स हैं वो पूछा जा सकता है। Photo diode and solar diode cell इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, but Zener diode is most important topic for 3 marks in this unit. उसके बाद 5 नंबर का क्वेश्चन कहां से आएगा, तो देखिए 5 नंबर के लिए आप चलेंगे तो आपको दिखाई देगा यहाँ पे रेक्टिफायर, जिसके अंदर half wave and full wave, तो पूरी संभावना रहती है कि फुल वेव रेक्टिफायर के ऊपर एक बड़ा क्वेश्चन वो पूछ ले। तो फुल वेव रेक्टिफायर काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, diode as a full wave rectifier. And जो नेक्स्ट पार्ट बनता है इसी यूनिट में, transistor as an amplifier in common configuration, common emitter configuration, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। 3 नंबर के क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है Zener diode as a voltage regulator और सेमीकंडक्टर डायोड जो जंक्शन डायोड थी उसकी आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स। और एक नंबर का जो क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है, बन सकता है नहीं, आमतौर से पूछा ही जाता है, वो है गेट के बारे में, लॉजिक गेट्स। इसके ऊपर एक या दो नंबर का क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो ये है यूनिट नंबर 9। यूनिट नंबर 10 देखिए सिलेबस से हटाई जा चुकी है, 2022-23 के अंदर यूनिट नंबर 10 सिलेबस में नहीं है। इनमें से जो क्वेश्चंस मैंने आपको बताए वो कुछ इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। संभावना है, इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी दूसरे क्वेश्चन नहीं आएंगे। यहाँ पे सिंपल सा मतलब इनको समझने का यही था कि जब आप फाइनल तैयारी करें तो इन क्वेश्चंस के ऊपर थोड़ा सा स्ट्रेस ज्यादा रखें, जिसके कारण आपकी संभावना रहेगी एग्जाम के अंदर कुछ अच्छे अंक, क्योंकि इनमें से संभावना बनी रहती है, वो हेल्प आपकी कर सकते हैं। अब अगर इस video को आप पूरा देखते हैं तो तीनों कैटेगरीज में बेनिफिट हो सकता है। उन टॉपर्स के लिए जिनको लगता है कि एक भी नंबर मुझे छोड़ना नहीं है, दूसरा उन मीडियोकर्स के लिए जो 30-40% तक आमतौर से रहते हैं, वो 70-80% तक स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उनको काफी यहां से हेल्प हो जाएगी। और उनके लिए भी जो निराश हो चुके थे कि शायद अब की बार नैया पार ना हो पाए, अगर आप ये कर लेंगे आप निराश नहीं होंगे, आप खुश होंगे एग्जाम होने के बाद कि आपकी नैया भी पार हो जाएगी। टाइम लगाइए थोड़ा सा, जो important topics मैंने बताए हैं ये कर लीजिए, इसमें से संभावना है कि आपकी नैया जरूर पार हो जाएगी। अभी एग्जाम में टाइम है, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है या कोई भी आप किसी बात को पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखिए। मेरी कोशिश रहेगी कि एग्जाम से पहले पहले आपकी सभी क्यूरीज को सोल्व करने की। Best of luck for your exam. आप अच्छे अंक से इस एग्जाम को क्लियर करें। Thank you very much.